दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे Tech Boy Umesh YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, क्या आप लोग भी 10th या फिर 12th का दोस्तों आप registration number जानना चाहते हो, वो भी दोस्तों सिर्फ अपने नाम से, या फिर अपने दोस्तों का अगर आपको registration number जानना है तो दोस्तों आप सिर्फ नाम से कैसे registration number और रोल नंबर आप कैसे पता कर सकते हो, आज के इस वीडियो में पूरा कंप्लीट प्रोसेस आपको बताने वाला हूँ। बस आपको ये वीडियो कंप्लीट देखना है, वीडियो को कट या स्किप बिल्कुल भी नहीं करना है। तो दोस्तों आपको देखना होगा आपके फ़ोन में कुछ एक इस तरीके से ब्राउज़र होगा जिसका नाम क्रोम है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, और यहाँ पे जैसे कि आप देखते हो ये यहाँ पे क्रोम दिख रहा है आपको, ठीक है। इस तरीके से आपको इसको ओपन करना है और यहाँ पर अभी फ़िलहाल आपको मैं प्रूफ देता हूँ कुछ इस तरीके से आप यहाँ पे registration number और यहाँ पे रोल नंबर निकाल पाओगे, जैसे कि अभी यहाँ पर मैंने इसमें निकाल रखा है, ठीक है। तो दोस्तों आप लोग इस तरीके से कैसे निकालोगे, ध्यान से समझ लीजिए। सबसे पहले दोस्तों जब आप क्रोम ओपन करोगे, यहाँ पर ऊपर सर्च बार पे क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों अगर आपको 10th का अगर आपको रोल मतलब registration number चाहिए है तो यहाँ पर जैसे मैंने लिखा हुआ है 10th registration number RG technical boy, ठीक है। तो बिल्कुल दोस्तों आपको सेम यही लिखना है, आपको बिल्कुल भी स्पेलिंग में मिस्टेक नहीं करना है। आपको इस तरीके से लिखना है 10th registration number RG technical boy. अगर आपको 12th का चाहिए है तो आपको यहाँ पे लिखना है 12th registration number RG technical boy, ठीक है। ये लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पे सर्च कर लेना होगा गूगल में, क्रोम ब्राउज़र में या फिर किसी भी ब्राउज़र में आप सर्च कर सकते हो, बट सर्च आपको यही करना है। या फिर आप ऐसे भी सर्च कर सकते हो 10th और 12th का registration number कैसे पता करें आरजी टेक्निकल बॉय, ठीक है। तो यहाँ पर जब आप सर्च करोगे तो यहाँ पर आपको पहला ही आर्टिकल दिखेगा ये वाला, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप दोस्तों इस पर क्लिक करोगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको आना है स्क्रॉल करके इसमें सबसे लास्ट में आना है। यहाँ पर इस वेबसाइट में पूरा कंप्लीट प्रोसेस बताया गया है कि किस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पर 10th या फिर 12th का आप दोस्तों यहाँ पर registration number और रोल नंबर कैसे पता कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है ओपन वेबसाइट पर और यहाँ पे दोस्तों टाइमर चलेगा 30 सेकंड का। तो अब दोस्तों आपको यहाँ पर 30 सेकंड के लिए इंतज़ार करना होगा। यहाँ पर अभी जो दूसरा वेबसाइट है उसको यहाँ पर ओपन करने के लिए यहाँ पे कुछ टाइमर चल रहा है, तो यहाँ पर हम थोड़ा वेट करते हैं और अभी जैसे ये टाइमर ख़त्म हो जाता है उसके बाद हम नेक्स्ट पेज पे चलेंगे और वहाँ पर दोस्तों अपना डिटेल जो है वो फिल करके हम अपना registration number यहाँ पर जानने वाले हैं। तो अगर आप यहाँ पर मेरे वीडियो के माध्यम से registration number और रोल नंबर अगर पता कर पाते हो तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। सबसे पहले अब आपको यहाँ पर ओपन वेबसाइट पर क्लिक करना है। जैसे आप दोस्तों यहाँ पे क्लिक करोगे उसके बाद दोस्तों ये कुछ इस तरीके से ओपन होगी वेबसाइट। अभी आ, मेरे सामने कुछ इस तरीके से ओपन हुई है, आपके सामने कुछ इस तरीके से ओपन ओपन हो सकती है, जैसे कि अभी इस समय आप देख रहे होगे, ठीक है। अगर आपके पास इस तरीके से ओपन होती है वेबसाइट, ठीक है, यहाँ पर अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता है कि अभी हमें कहाँ पर कौन सा डिटेल डालना है, तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको ऊपर तीन बिंदी पे क्लिक करके इसको यहाँ पे डेस्कटॉप साइट जो लिखा हुआ है इस पे क्लिक कर देना होगा, ठीक है। जैसे आप डेस्कटॉप साइट पे क्लिक करोगे उसके बाद ये कुछ इस तरीके से यहाँ पर ओपन हो जाएगा, ठीक, वेबसाइट। अब आपको यहाँ पे कक्षा के सामने हाई स्कूल दिख रहा होगा। अगर आपको 10th का पता करना तो हाई स्कूल सिलेक्ट करना है, अगर आपको इंटरमीडिएट का करना है यानी 12th का तो आपको यहाँ पे 12th का सिलेक्ट कर लेना होगा कुछ इस तरीके से।
परीक्षा वर्ष दोस्तों यहाँ पर ये 2020 रहेगा। उसके बाद यहाँ पर इसको आप चेंज नहीं कर सकते हो क्योंकि इस वेबसाइट में जो कि काफ़ी दिनों से अपडेट नहीं आए हैं। तो यहाँ पर दोस्तों ये कोई बग है इस वेबसाइट का, तो इसलिए यहाँ पे सिर्फ ये 2020 ही रहेगा, बाकी डेटा आपको करंट ईयर का देखने के लिए मिल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे जनपद पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट कर लेना होगा। जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है, जिस भी डिस्ट्रिक्ट से आप बिलोंग करते हो वो डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। और दोस्तों उस डिस्ट्रिक्ट में यहाँ पर जितने कॉलेजेस एंड स्कूल होंगे वो सब आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आप अपने कॉलेज या स्कूल का नाम आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। तो अभी चलिए जैसे कि हम यहाँ पर सिलेक्ट कर लेते हैं। करने के बाद दोस्तों यहाँ पर अब आपसे नाम पूछता है, यानी स्टूडेंट का जो नाम है, जो कैंडिडेट का नेम है, वो आपको यहाँ पर डालना होगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर हम सिर्फ एम ए लिख देते हैं, आप किसी के भी नाम के सिर्फ दो लेटर लिखिए और सर्च स्टूडेंट पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखोगे तो कुछ इस तरीके से वेबसाइट ओपन होगी और यहाँ पर आपको registration number और रोल नंबर देखने के लिए मिल जाएंगे। यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो, और यहाँ पे दोस्तों कैंडिडेट का नाम भी देखने के लिए मिल जाएगा। और यहाँ पर जैसे कि अभी आप देखते हो कैंडिडेट का नाम जो आपको देखने के लिए मिल रहा होगा। अब दोस्तों ये जो नाम आपको दिखता है, अगर एक ही नाम के मान लो दो अगर कैंडिडेट हैं, ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर आप उनके जो मम्मी हैं और उनके जो पापा हैं उनके नाम से आप यहाँ पर कंफर्म कर सकते हो। मदर एंड फादर नेम आपको यहाँ पर बगल में ही देखने के लिए मिल जाएंगे, ठीक, जैसे कि आप देख सकते हो। तो इस तरीके से आप दोस्तों यहाँ पर registration number बहुत ही आसान तरीके से निकाल सकते हो और इसी तरीके से आप रोल नंबर निकाल सकते हो सिर्फ और सिर्फ दोस्तों उस स्टूडेंट के नाम से। तो दोस्तों आज के इस वीडियो को हम यहीं पे एंड करते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर दोस्तों ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और दोस्तों अगर आपको इस वीडियो से आ, कुछ समझ में नहीं आया या फिर कोई क्वेश्चन है तो आप कॉमेंट करके मेरे से पूछ सकते हो।